तो दोस्तों 8 GB, 16 GB और 32 GB RAM इनको इंस्टॉल करके कोई फ़ायदा भी हो रहा है? या बस हम लोग क्वांटिटी बढ़ा रहे हैं? आज बेसिकली भाई रैम्स को डायरेक्टली यार इंस्टॉल करेंगे Gaming प्लस Editing इन दोनों पे इसको टेस्ट आउट करने वाले हैं। देखते हैं कुछ एफपीएस भी बढ़ते हैं कि नहीं और क्या यूजेस रहता है क्या परफॉर्मेंस मिलती है। तो दोस्तों यहाँ पे डिफरेंट कॉन्फ़िगरेशन की हम लोग रैम यूजेस करेंगे लाइक हमारे यार डी डी आर फोर टाइप की मेमोरी लेने वाले साथ ही साथ भाई गेम्स पे पहले ट्राई करेंगे और उसके बाद यार Editing पे भी देखेंगे कि रेंडर वेंडर का क्या रहता है। वैसे लेने को तो मैं यार चार जी रैम भी ले सकता था पर आज के टाइम पे भाई four G B really not sufficient बहुत सारे प्रोसेस के लिए और इवन Editing के लिए। तो पहले थोड़ा सीन देख लेते हैं क्या रहता है। अच्छा वैसे आप कितनी यार रैम अभी राइट नाउ यूज़ कर रहे हो अपने सिस्टम में, वो भी बताओ। तो दोस्तों in first case we are going to use यार वन रैम बेसिकली एट जीबी की एक मेरे पास स्टिक है और यहाँ पे बेसिकली मैंने इसको यार अगर देखो तो यार इंस्टॉल भी कर लिया है सिस्टम में परफेक्टली। अब आओ यार इसको टेस्ट आउट करते हैं। ओके दोस्तों, सबसे पहले हम लोग गेम में देखते हैं क्या एफपीएस हमारे को रीच आउट हो रहा है और कितनी मेमोरी यूजेज जाती है। अपना सिस्टम तैयार है एक रैम के साथ और here we go यार, यहाँ पे मेरे पास स्टैट्स अवेलेबल है। डायरेक्टली विंडो प्लस जी से मैंने निकाले और आप यहाँ पे यार चेकआउट कर सकते हो एफपीएस और यार रैम यूजेस। तो करंटली बोले जाए तो 85% जो काफ़ी ज़्यादा है as compare to other RAM की जो आएंगे ना उनसे ज़्यादा मिल रहा है। देख रहे हो ना, मतलब सिक्स पॉइंट सेवन जी बी तो यूजेस ही जा रही है अराउंड सेवन पॉइंट नाइन जी बी में से। तो हाँ काफ़ी ज़्यादा यूजेस है। एक टाइम पे एक काम ही करो तो बहुत अच्छा रहेगा। मल्टीटास्किंग में बहुत रैम की डिमांड पड़ जाती है, ये चीज़ देख रहा हूँ मैं। खास करके अगर आप गेम्स खेल रहे हो तो बहुत मुश्किल है। देख रहे हो ना यार कितनी यूजेस देख सकते हो और एफपीएस भी हमारे थोड़े से कम 124, 120, 130 से कम ही रह रहे हैं, देख सकते हो आपके सामने रिजल्ट है। तो यहाँ बारी है थोड़ी Editing के अंदर भी क्या एक्सपोर्ट रहता है और किस तरीके की उसमें रैम यूजेज जाती है। तो भाई एट जी बी मैं बहुत टाइम तक यूज़ कर रहा था एक्सपोर्ट और इन सब काम के लिए, पर जब से मैंने यार बहुत सारा कॉम्प्लेक्स कर दिया ना Editing का काम, देख सकते हो ग्रीन स्क्रीन फिर इतनी सारी लेयर्स, तो वहाँ मेरे हिसाब से भाई ये एट जी बी रैम सफिशिएंट नहीं पड़ती है। और इवन नॉर्मल चीज़ों में भी थोड़ा सा मुझे लग रहा था कि यार रैम अपग्रेड की ज़रूरत है। तो अगर आपका Editing का काम है ना तो वहाँ देख सकते हो। अगर मैं इसको एक्सपोर्ट करता हूँ इस वीडियो को तो here I am going for export और एक्सपोर्ट मैंने शुरू कर दिया और यहीं आप अगर देखोगे तो रैम यूजेस देख सकते हो। अब होता क्या था यार, बहुत सारे इफेक्ट मेरे लोड ही नहीं हो पाते थे और ये बीच में ही ये रेंडर और ये एक्सपोर्ट होना प्रोसेस रुक जाता था। तो हाँ एट जी बी रैम मुझे नहीं लगता भाई ये अगर आप हार्ड Editing कर रहे हो वहाँ पे चल पाएगा। आगे बढ़ते हैं यार, अब बारी है यार दूसरे रैम को यहाँ पे इंस्टॉल करने की और इससे हम लोग यार eight plus eight sixteen G B पे पहुँच जाएंगे। तो फटाक से इंस्टॉल करता हूँ। यहाँ पे भाई एक और रैम इंस्टॉल हो चुकी है। अब चेक करते हैं भाई सिक्सटीन जी बी पे क्या परफॉर्मेंस रहती है। और अभी राइट नाउ आप यार सिस्टम में भी देख सकते हो, हेयर आर द स्टैट्स जो हमें राइट नाउ मिल रहे हैं। और आप देख सकते हो यार फिफ्टीन पॉइंट नाइन मतलब सिक्सटीन का वही हो गया यार, उतनी जीबी हमारे को मिल रही है। आप देखो यार पचास परसेंट के आसपास यार अभी हमारी रैम यूज़ हो रही है। एफपीएस अगर बोलूँ तो यार वन थर्टी सेवन मिल रहे हैं, देख सकते हो आप लोग। तो ये भाई सोलह जीबी रैम के आसपास में आप देख सकते हो एफपीएस का क्या रिकॉर्ड रहता है। और साथ ही साथ यार फिफ्टीन जी बी रैम अपनी यार पचास परसेंट के आसपास यूज़ हो रही है। तो आठ जी बी के आसपास में मेमोरी यूज़ हो रही है। इससे पता चलता है स्मूथनेस तो भाई पहले से है, क्योंकि हमारे पास आठ जीबी अभी भी रिजर्व में है कि अगर कुछ होगा तो वहाँ वो इशू हो सकती है। तो दोस्तों नाउ टाइम टू सी यार क्या Editing में भी और रेंडरिंग में इसका क्या रिकॉर्ड रहता है। लेट्स सी यार कितना हमारा यार सीपीयू यूजेस और ये सब चीज़ जाता है। बेसिकली हमें तो रैम पे फोकस करना है। तो सिंपल मैं यहाँ फाइल्स में जाता हूँ, एक्सपोर्ट करता हूँ एंड here we go. आप देखना भाई क्या रैम यूजेस जाती है, आप खुद हैरान हो जाओगे। तो इसको मैं एक्सपोर्ट कर देता हूँ and here I click on the export button. और अगर मैं अब आपको यार मेमोरी यूजेस दिखाऊँ तो देखो किस तरीके से ऊपर गया है, देख रहे हो राइट नो यार 68 के आसपास में ये यार घूम रहा है। और अगर देखा जाए तो ग्यारह जीबी के आसपास यूज़ कर रहा है इस समय। यहाँ पे आप देख सकते हो हमारे रेंडरिंग होगी अभी तो स्टार्टिंग फेज में, मेरे हिसाब से ये और ऊपर जाएगा सीपीयू यूजेस। तो बिल्कुल भाई यहाँ अगर एट जीबी की रैम में जो हालत ख़राब अपनी हुई थी ना, मेरे साथ ऐसा भी हुआ है कि काफ़ी प्रोजेक्ट यार ऑटोमेटिकली बंद भी हो गए हैं, क्योंकि उन्हें सफिशिएंट अमाउंट ऑफ मेमोरी नहीं मिल रही थी। तो एट का ये थोड़ा यार डिसएडवांटेज लगा। दोस्तों at the end we are finally going for thirty two G B RAM. अब इसको भी मैं यहाँ पे इंस्टॉल करता हूँ। वैसे तो इससे भी ज़्यादा मैं ले जा सकता था, एक और स्टिक आ सकती है एट जीबी की और सिक्सटीन की भी चल जाती, बट चलो इतना काफ़ी रहेगा यार, थर्टी टू तक हमें एग्जाम्पल मिल जाएगा राइट now. तो इसको भी इंस्टॉल करता हूँ and here you can see भाई तीन स्टिक हो चुकी है and let's see thirty two GB की क्या performance है। तो सबसे पहले तो भाई गेम टेस्ट करते हैं अपना यार ट्वेंटी फोर जीबी रैम, मैंने गलती से थर्टी टू बोल दिया था तो ट्वेंटी फोर है। और यहाँ देख सकते हो एफ पी एस हमें थोड़े पहले से ही बढ़ते हुए दिख गए हैं, लाइक तीन चार एफ पी एस का फर्क है यार, मैक्सिमम आप बोल सकते हो पाँच से छः एफ पी एस का फर्क जाएगा, क्योंकि यार इतनी रैम आप दे रहे हो तो इतना ही फर्क जाता है। और रैम यूजेस आप थर्टी फाइव देख ही सकते हो क्योंकि एट जीबी के आसपास यूज़ हो रही है। मैं एक चीज़ देख रहा हूँ यार यूजेस थोड़ी सी बढ़ गई है, है ना, एकदम रैम हमने इसको प्रोवाइड किया तो पहले ये आठ के आसपास ले रहा था, पर अब आठ पॉइंट सिक्स के आसपास पहुंच गया। तो वैसे तो देखा जाए तो रैम हमारे पास सफिशिएंट है, तो गेम में कोई लैग तो पहले भी नहीं था। बाकी यहाँ एफपीएस में थोड़ा जंप मिलेगा आपको। बाकी यार performance तो इतनी रैम लगाने के बाद तो अमेजिंग मिली जाती है। अब रेंडरिंग में देखते हैं इसका क्या काम चल रहा है। तो अगेन भाई मैंने यहाँ पे अपना एक और प्रोजेक्ट ओपन कर लिया, वही वाला एक ग्रीन स्क्रीन के इफेक्ट वाला तगड़ा सा। अब यहाँ मैं देख रहा हूँ इनिशियली भाई 51 के आसपास रैम लेने लग गया, और बता दूं यहाँ पे भाई हम लोग 24 यूज़ कर रहे हैं। तो उस केस में भाई रैम यूजेस इसने बढ़ा ली अपनी, पहले जो इनिशियली ये 10 के आसपास थी अब 12 के आसपास। और अब एक्सपोर्ट करता हूँ, मेरे को लगता है एक्सपोर्ट में ये चीज़ और ज़्यादा होगी। देखो एक्सपोर्ट टाइम हमारा कम बेसिकली हो जाएगा क्योंकि हमने रैम यहाँ ज़्यादा प्रोवाइड करी है। तो लेट्स सी, तो यहाँ एक्सपोर्ट मैंने यार क्लिक कर दिया है, एक्सपोर्ट प्रोसेस यहाँ पे यार शुरू हो चुका है। और यहाँ आप देख सकते हैं रैम की यूजेस क्या पहुँचते हैं। अब ये चीज़ मज़ेदार रहने वाली है, तेरह तक इस पे पहुंच गई भाई साहब, देख सकते हो। तो यार प्रीमियर प्रो ऐसा ही है, इसको जितनी रैम दोगे उतनी उठाएगा। तो मैक्सिमम मैंने यहाँ पे तेरह देखी है। बाकी दोस्तों रैम की वर्किंग तो यार टू सिंपल है बॉस। रैम क्या करता है, सेकेंडरी स्टोरेज या बोल सकते हो प्रोग्राम को अपने अंदर लोड रखता है और फिर ये सीपीयू को पहुंचाता है। जितनी ज्यादा क्वांटिटी में हमारे पास रैम रहेगी उतने ज्यादा प्रोग्राम हम रख सकते हैं, ये बोल सकते हो फाइल्स रख सकते हैं बेसिकली। इससे यार मल्टीटास्किंग एक साथ ज्यादा प्रोग्राम चलाने के कैपेबल बन जाता है सिस्टम आपका। अब भाई देखो रिजल्ट आपको थोड़ा टेरिफाइंग लग सकता है, बट एट द एंड मैं बोलूंगा सिक्सटीन जीबी और यार ट्वेंटी फोर जीबी जो हम लोग रैम तक गए थे वहां तक भाई performance सेम ही है एट द मोस्ट, कुछ एफपीएस का फर्क आ सकता है, बट हाँ एट जीबी इज प्रॉब्लमेटिक. तो मैं आपको सिंपल बताऊं, देखो आपको सिर्फ और सिर्फ Gaming करनी है तो एट जीबी सफिशिएंट है आज के टाइम पर, बहुत सारे प्रोसेस के लिए एट जीबी सफिशिएंट है। बट हाँ अगर वहीं पे आपको यार स्क्रीन रिकॉर्डिंग भी साथ में करनी है तो चार जीबी रैम एक्स्ट्रा रहेगी तो बेस्ट रहेगा। और वही है यार सिक्सटीन जीबी मैं प्रेफर करूंगा अगर Editing आप करते हो, आगे सॉलिड करने वाले हो फ्यूचर में भी, तो हाँ रैम, रैम आपको चाहिए। देखो जीपीयू तो चाहिए, पर हाँ रैम भी रहेगा तो आपको यार प्रोसेस थोड़ा फास्टली होगा एग्जीक्यूट। बाकी Gaming तो भाई 8GB में भी आराम से हो जाएगी, कोई दिक्कत नहीं है। बाकी चलो यार ये पूरा कंप्लीटली सीन है, आज यार रैम टेस्ट आउट हमने कर ही डाला। बाकी चलो अगर वीडियो पसंद आई हो तो बिल्कुल भाई लाइक कर सकते हो, सब्सक्राइब बनता है, शेयर कर देना ऐसी टेक रिलेटेड वीडियोस के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय यार, जय हिंद जय भारत, वंदे।